नमस्ते दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बता रहा हूँ फ्रोजन शोल्डर सिंड्रोम यानी कंधे की जकड़न के बारे में। फ्रोजन शोल्डर सिंड्रोम एक ऐसा रोग है जिसमें पीड़ित व्यक्ति के कंधे का जोड़ जाम हो जाता है। डॉक्टर्स अक्सर इस रोग को स्टार्टिंग में नहीं पहचान पाते, जिससे अच्छे Treatment के बाद भी ये पेन और ज़्यादा बढ़ जाता है। इस बीमारी में कैप्सूल नाम से जाने जाने वाली कंधे की लाइनिंग विशेष रूप से इफेक्ट होती है। ये लाइन बहुत फ्लेक्सिबल होती है, जिसकी वजह से शोल्डर का मूवमेंट होता है। जब किसी को कंधे में चोट लग जाती है या फ्रैक्चर हो जाता है, उसके बाद धीरे धीरे व्यक्ति को फ्रोजन शोल्डर की प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो आइए दोस्तों, अब देखते हैं क्या क्या हो सकते हैं फ्रोजन शोल्डर के लक्षण। फ्रोजन शोल्डर की स्थिति में कंधे के जोड़ के चारों ओर लिगामेंट में सूजन आ जाती है, जिससे यह लाल होकर संकुचित हो जाती है और इसकी फ्लेक्सिबिलिटी खत्म हो जाती है, जिसके चलते कंधे में दर्द और जकड़ शुरू हो जाती है। धीरे धीरे कंधे इतने अकड़ जाते हैं कि आप कोई भी काम ढंग से नहीं कर पाते और यहाँ तक कंधे का हिलना डुलना भी बंद हो जाता है। इस सिचुएशन को मेडिकल टर्म में एडहेसिव कैप्सुलाइटिस भी कहते हैं। डायबिटीज़ वाले लोगों को फ्रोजन शोल्डर का खतरा ज़्यादा रहता है। दोस्तों, अब देखते हैं क्या है फ्रोजन शोल्डर का उपचार। फ्रोजन शोल्डर सिंड्रोम का इलाज मरीज की कंडीशन, दर्द कितना ज़्यादा है, मरीज दर्द को सह पाएगा या नहीं और कंधे की जकड़न को ध्यान में रखकर की जाती है। मरीज को ज़रूरत के हिसाब से नॉन स्टेरॉयडल एंटी इंफ्लेमेटरी दवाइयाँ दी जाती हैं और ज़रूरत पड़ने पर शोल्डर के जॉइंट स्टेरॉइड के इंजेक्शन भी लगाने पड़ते हैं। दवाइयाँ पेशेंट की कंडीशन को ध्यान में रखकर दी जाती है। दवाइयों के साथ साथ फिजियोथेरेपी भी करवानी पड़ती है। फिजियोथेरेपी से बाहें और कंधे की एक्सरसाइज हो जाती है, जिससे बहुत जल्दी फ़र्क पड़ता है। पेशेंट को शोल्डर का व्यायाम भी नियमित रूप से करना चाहिए, अपनी नहीं चलानी चाहिए। अगर आप डॉक्टर या फिजियोथेरेपिस्ट के कहने से आप सब कुछ करेंगे तो पेशेंट को फ्रोजन शोल्डर सिंड्रोम में बहुत जल्दी आराम मिल जाता है। दोस्तों, आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें।